सो गाइज, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप फेसबुक मैसेंजर यूज़ करते हो और फेसबुक मैसेंजर पर जब आप किसी को मैसेज करते हैं तो आपका मैसेज जो है सेंड नहीं होता है, आपको दिखाता है could not send, आपका मैसेज सेंड नहीं हो पाता है। तो इसका सोल्यूशन आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं, जिससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आप मैसेंजर से किसी को मैसेज करने का ट्राई करेंगे तो वो प्रॉब्लम आपकी हंड्रेड वन परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो इसका सोल्यूशन क्या है वो मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। यहाँ पर पांच सोल्यूशन है, पांचों में आपको बताऊंगा, कोई भी वर्क कर सकता है। सबसे पहले तो आपको सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर अबाउट फ़ोन में आना है और यहाँ पर आपको स्टोरेज में आना है और अपनी स्टोरेज चेक करनी है आपके मोबाइल में कितनी स्टोरेज बची हुई है। अगर आपकी स्टोरेज फुल होगी तो आप समझ जाइएगा आपको ये प्रॉब्लम स्टोरेज की वजह से आ रही है, क्योंकि यहाँ पर जो है मैसेज सेंड करते हैं और मैसेज या फिर मैसेज के थ्रू कोई भी फोटोज़ वीडियोस होते हैं, सब जो है स्टोरेज वगैरह जहाँ पर चाहिए होती है तो स्टोरेज खाली रखें। तो मेन बात तो ये है, आपको स्टोरेज खाली रखनी है। Then उसके बाद आपको क्या करना है, अपनी लॉन्ग प्रेस करना है। मैसेंजर पे आने के बाद इसको दबा के रखना है, तो ऐप इन्फो देखने को मिल रहा है बीच में, इस पर क्लिक कर लीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको स्टोरेज देखने को मिल रहा है सबसे ऊपर, इस पर क्लिक करिए। Then उसके बाद नीचे क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए और इसका क्लियर ऑल डेटा कर लीजिए। इसका क्लियर ऑल डेटा करने के बाद आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो यहाँ पर आपको पावर बटन को दबाना है, जो आपका पावर बटन होता है, और यहाँ पर फिर उस अपने मोबाइल को रिबूट कर लेना है। या तो रिबूट करिए या फिर रीस्टार्ट करिए। जैसे ही आपका मोबाइल ऑन होगा, मैसेंजर आप यूज़ करेंगे तो प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व। Then आपको एक और बात का ध्यान रखना होगा, जब आप मैसेंजर यूज़ कर रहे होते हैं, किसी को मैसेज सेंड कर रहे होते हैं, तो आपको एक बात का ध्यान रखना है, अगर सामने वाले पर्सन ने आपको यहाँ पर आ, अपना अकाउंट जो है डीएक्टिवेट कर दिया है, सामने वाले पर्सन ने अपने अकाउंट को बंद कर दिया है, अपने फेसबुक अकाउंट को, तो भी आप उसको मैसेज नहीं कर पाएंगे, आपको ये एरर आएगा ही आएगा अगर सामने वाले ने अपना अकाउंट बंद कर दिया है, या फिर आपने गलती से उस पर्सन को ब्लॉक कर दिया है तो भी ये आपको प्रॉब्लम आएगी। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना होगा, देख लीजिएगा आपने गलती से ब्लॉक तो नहीं कर दिया या सामने वाले ने अपना अकाउंट बंद तो नहीं कर दिया है। और then finally अगर ये सब नहीं है तो आपको थ्री लाइन्स पे क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से, फिर से मैं आपको दिखाता हूँ। मैसेंजर ओपन करते हैं, थ्री लाइन्स पर क्लिक करते हैं, सेटिंग्स देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। Then यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर देखने को मिल रहा है रिपोर्ट टेक्निकल प्रॉब्लम, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद रिपोर्ट प्रॉब्लम फिर से देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद इंक्लूड है, इंक्लूड पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपको एक रिपोर्ट सबमिट करनी होगी। वो रिपोर्ट क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आपको यहाँ पर ये रिपोर्ट सबमिट करनी है। देख लीजिए क्या लिखा हुआ है मैंने, dear messenger team, I am facing an issue while trying to send message on messenger, the error message could not send keep appearing, I have tried different solution but this issue not solve, please resolve this issue as soon as possible. अगर कोई भी यहाँ पर सॉल्यूशन वर्क नहीं करता है जो मैंने आपको बताया, तो आपको फाइनली ये काम करना होगा। और यहाँ पर आप जो है चैट्स पर क्लिक कर दीजिएगा। Then उसके बाद कैमरा रोल है, कैमरा रोल पर आइएगा और यहाँ पर अपना जो है वो जो प्रॉब्लम थी वो यहाँ पर उसका स्क्रीनशॉट ऐड कर दीजिएगा, जो भी प्रॉब्लम थी आपकी। Then उसके बाद यहाँ पर जो है आप आकर इसको सेंड करिएगा।
तो देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह से आपके आप सामने आ जाएगा। ऊपर सेंड का ऑप्शन है, सेंड पर क्लिक करके इस रिपोर्ट को सबमिट कर दीजिएगा, आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। सो गाइज बस यही काम आपको करना है। सो गाइज अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा, मैं आपके लिए कोई सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, take care, love you all.